नमस्कार दोस्तों, गेहूँ की फसल से अच्छी पैदावार लेने के लिए हमें सत्रह मुख्य पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, जिनमें से तीन पोषक तत्व हमारे सबसे मेन पोषक तत्व हैं, जो कि पहला है फास्फोरस, दूसरा है नाइट्रोजन और तीसरा है पोटास। इन तीन तत्वों की हमारी गेहूं की फसल को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसके अलावा और पोषक तत्वों की भी हमारी फसल में बहुत ज़रूरत होती है, भले ही कम मात्रा में हो, क्योंकि गेहूं की फसल की बिजाई से लेकर और पकने तक इन पोषक तत्वों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अब इन सारे पोषक तत्वों को किसान अलग अलग डालने जाएगा तो उसका खेती का खर्चा बढ़ता है, ऐसा किसान मानता है, मैं इस चीज़ को नहीं मानता। अगर हम किसान के नज़रिए से देखें तो किसान चाहता है कि कम लागत में हम खेती से अच्छा मुनाफा लें। होना भी यही चाहिए, हम कम लागत में अपनी फसल से अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं तो हम अपनी खेती को सही दिशा में लेके जा रहे हैं। अब यहाँ पर कई सारे किसान क्या करते हैं कि डीएपी को तो बहुत ध्यान से डालेंगे, भले ही कम मात्रा में डालें लेकिन डीएपी को डालते जरूर हैं, नाइट्रोजन को भी भर भर के डालते हैं। इसके अलावा तीसरी चीज़ पोटास पे कम ध्यान देते हैं, जबकि हमारी गेहूँ की फसल के लिए सारे पोषक तत्वों की जरूरत पड़ती है। अब ये तीन चीज़ें तो एक बार को डाल देंगे किसान, लेकिन इसके अलावा जिंक हो गया, कैल्शियम, मैग्नीशियम, इन चीज़ों पर किसान ध्यान नहीं देते हैं। और इसके अलावा किसान कुछ तत्वों को जैसे बोरान, कैल्शियम या मैग्नीशियम वगैरह, इनको जानबूझकर ही अपनी खेत में नहीं डालना चाहते, क्योंकि उन्हें तुरंत रिजल्ट नहीं मिलते। अब किसान को चाहिए कि हमारी फसल में अगर तीन चार दिन में हमें कोई बदलाव नहीं दिखाई दिया तो अपनी फसल में डालना ही बेकार है। तो किसान के मन से ये चीज़ें उतर जाती हैं। किसान सोचता है कि उसकी फसल में कुछ तो बदलाव होते, कुछ हरापन या बढ़वार वगैरह कुछ तो होती। किसान यहाँ पर ये सोचता है कि इन चीज़ों को डालकर मुझे अपना पैसा बर्बाद नहीं करना है। किसान को आज के समय में अपनी फसल से सबसे तेज रिजल्ट चाहिए होते हैं, जिसकी वजह से वो इन चीज़ों पर विश्वास कम कर पाता है। तो दोस्तों, हम अपनी गेहूं की फसल में हमारा खेत कमज़ोर है, हम पोषक तत्वों को नहीं डाल पा रहे हैं या डालना नहीं चाहते हैं, तो उस कंडीशन में हम अपनी गेहूं की फसल से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार कैसे लें। पोषक तत्वों के अभाव में पौधों का ध्यान एक ही जगह होता है, या तो जड़ के विकास की तरफ या फिर पौधे की बढ़वार की तरफ, क्योंकि पौधे की जड़ें पोषक तत्वों को ढूंढने के लिए मिट्टी की गहराई में चली जाती हैं, तो उस कंडीशन में जड़ों का तो विकास हो जाता है लेकिन बढ़वार नहीं हो पाती है, या फिर पौधे बढ़वार पर ध्यान देते हैं तो जड़ों का विकास नहीं हो पाता है। तो उस कंडीशन में मुझे नहीं लगता कि आप अपनी गेहूं की फसल से अच्छी पैदावार ले पाओगे, क्योंकि केवल डीएपी, नाइट्रोजन और पोटास के सहारे हम खेती तो नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा और भी पोषक तत्वों की हमारी फसल में बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, या फिर कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो आपकी खेत की मिट्टी की गहराई में घुस जाते हैं, जहां पर पौधे की जड़ें नहीं पहुंच पाती हैं और आपकी पौधे की जड़ें उन पोषक तत्वों को अपटेक नहीं कर पाती। तो उस कंडीशन में हमें अपनी गेहूं की खेती में ऐसा क्या डालना है जिससे हम पैदावार को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, यहाँ पर हम गेहूं की फसल में जो पहली यूरिया देने वाले हैं उसके साथ हम बायो फर्टिलाइजर मिला सकते हैं, जिसे हम बैम बोलते हैं, और ये आपको मार्केट में माइक्रो राजा के नाम से मिल जाएगा, जो मित्र फंगस या फफूंद है। इसे हम अपनी गेहूं की फसल में यूरिया में मिलाकर डाल सकते हैं। इसका मेनली काम होता है आपकी पौधे की जड़ों के आसपास एक जाल बना देते हैं, जिसे हम हाइपी बोलते हैं, और ये पौधों की जड़ों में घुसकर प्रोटीन या भोजन को ग्रहण करते हैं और ये बदले में हमारी गेहूं की जड़ों को पोषक तत्व उपलब्ध कराते हैं। अब इसका मेनली काम होता है कि आपकी मिट्टी में जो फास्फोरस फिक्स पड़ी है, फास्फोरस आपकी मिट्टी में सबसे ज्यादा फिक्स होने वाला तत्व है, जहां डाल दिया वहीं पड़ा रहता है। किसान इसको बहुत अच्छे से नहीं समझ पाते कि हमने जो अपनी गेहूं की फसल में डीएपी को डाला है वो हमारे पौधे को मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है, या फिर कई बार आपकी मिट्टी का पीएच बहुत ज़्यादा होता है तो उस कंडीशन में आपका डीएपी सबसे ज़्यादा फिक्स होता है। तो माइक्रोराजा का यहाँ पर मेनली काम होता है कि फास्फोरस, नाइट्रोजन और कैल्शियम, इसके अलावा जिंक, मैग्नीशियम या बोरान जो आपकी मिट्टी में फिक्स पड़े हैं या फिर बहुत ज़्यादा गहराई में पड़े हैं जिसे पौधे अपटेक नहीं कर पा रहे हैं, तो ये माइक्रोराजा आपकी फसल की जड़ों के साथ एक रिलेशन बनाते हैं जिससे पौधे बहुत ज़्यादा गहराई में पड़े हुए माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को भी उपलब्ध करा देते हैं। अब यहाँ पर कई बार किसान कैल्शियम, जिंक, मैग्नीशियम या बोरान को अपनी गेहूं की फसल में नहीं डालते हैं, तो यहाँ पर माइक्रोराजा का काम होता है कि ये सारे तत्वों को आपकी जड़ों को उपलब्ध कराना। आप एक हिसाब से मान के चलिए कि आपकी जड़ों का ज्यादा से ज्यादा विकास कराता है, जिससे पौधे मिट्टी की गहराई में पड़े हुए पोषक तत्वों को इंटेक कर पाते हैं। अब इसके अलावा और भी काम है, जैसे आपकी मिट्टी में ज़्यादा जल भराव होता है, तो अगर उस कंडीशन में आप अपनी गेहूं की फसल में माइक्रोराजा को डालते हो तो पानी के सोखने की क्षमता बढ़ती है। या फिर कुछ ऐसी मिट्टी होती है जहाँ पर आपकी नमी नहीं रुकती है, तो अगर ऐसी मिट्टी में अगर आप माइक्रोराजा को डालते हो तो ऐसी मिट्टी में माइक्रोराजा नमी को बहुत अच्छे से मेंटेन रखता है। मान के चलिए आपकी मिट्टी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ाता है। जितनी ज़्यादा आपकी मिट्टी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, आपकी जड़ों का ज़्यादा से ज़्यादा विकास हो पाएगा और पौधे पोषक तत्वों को अच्छे से अपटेक कर पाएंगे। और इसकी मात्रा आप चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखें। और यहाँ पर आप एक चीज़ का और ध्यान रखें, अपनी गेहूं की फसल में यूरिया के साथ आप माइक्रोराजा मिलाकर न डालें, इसे सीधा आप मिट्टी में मिलाकर डालें और किसी भी फर्टिलाइजर या फंगिसाइड या फिर इंसेक्टिसाइड के साथ मिलाकर न डालें। और माइक्रोराजा और फर्टिलाइजर के बीच आप कम से कम 20 दिन का गैप रखें। उस कंडीशन में आप माइक्रोराजा को अपनी गेहूं की फसल में डालते हो तो आपको 100 परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों, ये तो हो गया अपनी गेहूं की खेती में कम लागत देकर अच्छी पैदावार लेने का फार्मूला। और आप अपनी गेहूं की फसल में पोषक तत्वों को नहीं देते हो या कम मात्रा में देते हो तो उस कंडीशन में अगर आप माइक्रोराजा को डालते हो तो आप अपनी गेहूं से बहुत अच्छी पैदावार ले पाओगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय किसान।